जय हिंद। आज का ये वीडियो 3rd semester electrical वालों के लिए है। आज मैं आपका कुछ टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूँ, वो है basic electrical circuit and network. लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं थोड़ा सा बैच अनाउंसमेंट के बारे में बतला देता हूँ। अभी हम थोड़ा सा कुछ दूसरे काम में व्यस्त हैं, इसलिए अभी डेली आपको 23 तारीख तक एक वीडियो Diploma Academy Patna के यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड किया जाएगा और वो सब सब्जेक्ट का वीडियो होगा। आपका बेसिक electrical सर्किट नेटवर्क का भी होगा, मेजरमेंट का भी वीडियो होगा, आपका बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का भी वीडियो होगा, पावर जनरेशन का भी वीडियो होगा, मैथ का भी वीडियो होगा, समझ रहे हैं, अप्लाइड मैथमेटिक्स का भी आपका वीडियो होगा 23 तारीख तक। चूँकि हम अभी कुछ काम में व्यस्त हैं, लेकिन 24 से 25 तारीख, दो दिन 24-25 आपका एडमिशन होगा और जो बच्चे एडमिशन लेंगे 26 तारीख से ऑनलाइन क्लास में वही पढ़ पाएंगे। तो आपको हम बता देते हैं फ़ी स्ट्रक्चर क्या है सर। आपको फ़ी स्ट्रक्चर क्या है, यदि आप दो टाइम में पेमेंट करते हैं तो आपको 4000 रुपया पे करना पड़ेगा ओनली, टू टाइम में, दो इंस्टॉलमेंट में चार। यदि वन टाइम पेमेंट करते हैं, वन टाइम पेमेंट आप करते हो, पेमेंट करते हो तो आपको मात्र 3000 रुपया दिया, देना पड़ेगा, मात्र 3000, मात्र 3000। ये एक बार में 3000 और दो बार में आपको 4000। ये इंस्टॉलमेंट आपका क्या होगा सर, एक बार में फर्स्ट इंस्टॉलमेंट 2500, सेकंड इंस्टॉलमेंट आपको 1500। ये, ये है आपका फी स्ट्रक्चर। ये आपका थर्ड के लिए भी है और ये आपका फिफ्थ के लिए भी है। 3rd semester के लिए भी आपका यही फी स्ट्रक्चर है, फिफ्थ सेमेस्टर के लिए भी आपका यही फी स्ट्रक्चर है। समझ रहे हैं मेरी बात? तो हाँ, तो वन टाइम पेमेंट करने पर मात्र आपको 3000 रुपया। सिर्फ ये ऑन, ऑनलाइन मोड पढ़ाई के लिए है। जो ही ऑफलाइन आपका शुरू होगा, diploma academy Rajiv Nagar road number 3 में जब क्लास स्टार्ट होगा, तब आपका जैसे फ़ी लगता था वैसा ही फ़ी लगेगा। ये जो सारा प्रोसेस है सिर्फ ऑनलाइन मोड के लिए है। तो आइए अब हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं, बिना लेट किए हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो आप लोग सिलेबस तो देख ही लिए होंगे, सिलेबस क्या है नहीं है, लेकिन हम आपको सिलेबस देख के नहीं पढ़ाएंगे गुरु, इतना पढ़ा देंगे कि आपको उसमें आपका सिलेबस भी आ जाएगा। चूँकि पढ़ना है इतना, हम पढ़ाएंगे इतना, तो भैया इतना पढ़ना हम पढ़ा देंगे इतना, तो इतना में ही नहीं आ जीते, आ जीते कि ना? अरे भैया इतना पढ़े के तोहरा हम पढ़ा देबै इतना, तो आ ही नहीं जीते इतना भैया। हाँ, तो इसीलिए मैं आपको स्टार्ट करता हूँ बेसिक Electrical, electrical circuit and network. Basic electrical circuit and network आपका जो पहला सब्जेक्ट पढ़ना है, मैं उसी को स्टार्ट कर रहा हूँ। लेकिन हम आपका सिलेबस से स्टार्ट नहीं करेंगे, हम आपको जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे। हम ये मान कर चल रहे हैं कि आपको कुछ नहीं आता है, हालांकि आप बहुत कुछ जानते हैं, आपको बहुत कुछ आता है, लेकिन हम मान कर चल रहे हैं, चूँकि आप हमारे लिए नया है तो इसलिए हम मान कर चल रहे हैं कि आप लोग कुछ नहीं जानते हो। और स्वाभाविक है, दो सेमेस्टर में कुछ पढ़ना नहीं है इस सब के बारे में, तो इसलिए मैं आप लोग को मान कर चल रहा हूँ कि आप लोग कुछ नहीं जानते। हालांकि आप लोग ट्वेल्थ करके आए हैं, टेंथ करके आए हैं, कुछ लोग ग्रेजुएशन में भी होंगे, लेकिन मैं अपने तरफ से मान रहा हूँ कि आप लोग कुछ नहीं जानते हो। ये मत समझिएगा कि सर कह रहे हैं कि हमको कुछ नहीं, अरे भाई ये मान कर चल रहे हैं, इसलिए हम जीरो लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, एकदम जीरो से, एकदम चार्ज से कि सर चार्ज क्या होता है, चार्ज से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो देखो चार्ज क्या है, सबसे पहला डिफिनेशन, चार्ज किस कहते किसको है, charge. What do you mean by charge? Hindi तो जानवे करते हो, आवेश, वो वाला आवेश नहीं जो झगड़ा उगड़ा में बोले हैं कि आवेश में आके ऐसे कर दिया, आवेश में, वो चार्ज नहीं, ये अलग आवेश है, समझ लो। ये करंट पैदा करे वाला आवेश को, करंट एकरा से पैदा हो जा है, समझ रहे हो, एकरा से करंट मार दे है। इसलिए मैं बताता हूँ कि चार्ज क्या है। चलिए आज हम डिफिनेशन इसका हम डिफाइन करते हैं। कहता है charge is that physical property of a substance और ए मैटर। कहता है कि चार्ज किसी वस्तु या सबस्टांस का वह भौतिक गुण है जिसके कारण वह दूसरे वस्तु पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और इलेक्ट्रिक फोर्स अप्लाई करता है। माने चार्ज के कारण ना फोर्स लगता है, माने चार्ज के कारण दो वस्तु के बीच फोर्स लगता है, समझ रहे हैं। और ये फोर्स का जो नेचर है वो कूलम्ब लॉ से आता है। किससे आता है? कूलम्ब्स लॉ से आता है। बेसिकली जो कूलम्ब है ना वो आपका चार्ज का एसआई यूनिट है। कूलम्ब एक साइंटिस्ट का नाम था जिसने इलेक्ट्रिक फोर्स के बारे में अपना प्रिंसिपल दिया था। उन्होंने इलेक्ट्रिक फोर्स के नेचर के बारे में और इलेक्ट्रिक फोर्स के मैग्नीट्यूड के बारे में उन्होंने बतलाया था। लेकिन हम अभी चार्ज का डिफिनेशन देख रहे हैं। कह रहा है चार्ज किसी वस्तु का वह भौतिक गुण है जिसके कारण वह वस्तु किसी दूसरी वस्तु पर इलेक्ट्रिक फोर्स अप्लाई करता है, विद्युतीय बल लगाता है। क्या लगाता है? विद्युतीय बल लगाता है। हाँ, दूसरे शब्द में हम कह सकते हैं, इसको अलग तरीका से डिफाइन कर सकते हैं कि चार्ज जो है, आवेश जो है, किसी भी मैटर का वह भौतिक गुण है जिसके कारण उस मैटर को जब हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में ले जाते हैं, तब वह फोर्स अनुभव करता है, बल अनुभव करता है। तो उसी भौतिक गुण को हम चार्ज कहते हैं। कहता है ना कि किसी मैटर और सबस्टांस का वह भौतिक गुण है, कौन? चार्ज। चार्ज जो है किसी मैटर सबस्टांस का वह भौतिक गुण है जिसके कारण उस वस्तु या सबस्टांस को हम विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में ले जाते हैं, तब वह बल अनुभव करता है, फोर्स एक्सपीरियंस करता है। इसीलिए उस सबस्टांस के या मैटर के फिजिकल प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? चार्ज बोलते हैं। सिंपल कहो कि चार्ज के कारण जो है, चार्ज के कारण जो है दो वस्तु के बीच इलेक्ट्रिक फोर्स क्रिएट होता है। क्या क्रिएट होता है? इलेक्ट्रिक फोर्स क्रिएट होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्रिएट होता है। किसके कारण? चार्ज के कारण। किसके कारण? चार्ज के कारण। कहता है कि चार्ज डेवलपमेंट का मेन काउज कौन है? चार्ज डेवलपमेंट का मेन काउज कौन है? तो चार्ज बेसिकली जो है वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफरिंग के कारण डेवलप होता है। Charge one, charge developed due to transferring of electron from one body to another body. एक बॉडी से दूसरे बॉडी में इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफरिंग के कारण चार्ज डेवलप होता है। आगे हम बताएंगे चार्ज इंडक्शन के कारण भी प्रोड्यूस होता है। इंडक्शन हो जाए है, माने एक बॉडी ई चार्ज बॉडी है, एकर नज़दीक में दूसर का बॉडी लेबो ना तो एकरो में चार्ज उत्पन्न हो जाए। ज-, समझ रहे हो मेरी बात? हालांकि यदि पॉजिटिव चार्ज है तो एकरा में नेगेटिव चार्ज उत्पन्न हो जाएगा इंडक्शन के कारण। तो हम आगे वो सब चीज़ बतलाएंगे, लेकिन यहाँ सिर्फ हम डिस्कस करेंगे कि चार्ज बेसिकली जो है वो इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफरिंग के कारण ही डेवलप होता है। आगे हम बताएंगे कि चार्ज इंडक्शन के कारण भी डेवलप होता है। समझ रहे हैं मेरी बात? माने ये चार्ज बॉडी इसके नज़दीक में कोई दूसरा बॉडी लाएंगे तो यह चार्ज हो जाता है। तो वो सब हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम फिलहाल क-, कहेंगे कि चार्ज बेसिकली हम बोल रहे हैं, not only, basically, basically electron के ट्रांसफरिंग के कारण डेवलप होता है। किसके कारण डेवलप होता है? ट्रा-, ट्रांसफरिंग के कारण, माने एक बॉडी से दूसरे बॉडी में इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफरिंग के कारण चार्ज डेवलप होता है। तो देखो चार्ज बेसिकली ना सर दो तरह का होता है, एक को पॉजिटिव चार्ज बोलते हैं, दूसरे को नेगेटिव चार्ज बोलते हैं।
क्या बोलते हैं? एक को पॉजिटिव चार्ज बोलते हैं, दूसरे को नेगेटिव चार्ज बोलते हैं। कह रहा है कि पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज जो होता है वो प्रोटॉन पर होता है। किस पर होता है? प्रोटॉन पर होता है। और जो नेगेटिव चार्ज होता है वो इलेक्ट्रॉन पर होता है। समझ रहे हैं मेरी बात? पॉजिटिव नेगेटिव इसलिए दिए क्योंकि इसके कारण जो फोर्स का नेचर होता है और इसके कारण जो फोर्स का नेचर होता है वो दोनों अलग-अलग होता है सर। दोनों क्या होता है? अलग-अलग होता है। मानिए यदि एक ब-, एक बॉडी में प्रोटॉन ज़्यादा रहे, दूसरे बॉडी में इलेक्ट्रॉन ज़्यादा रहे, तो ये दोनों बॉडी एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। दोनों बॉडी एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। चूँकि पॉजिटिव और नेगेटिव में ही अट्रैक्शन होता है। अरे पार्क में देखो तो लड़का लड़का में अट्रैक्शन होता है गधा, यानी लड़का लड़का पार्क में बैठा होता है, दोनों अट्रैक्ट करता है कि कोई और बैठल रखिन बगल में तो उनका से अट्रैक्शन होता है। इसीलिए अलग-अलग नेचर का रहेगा तभी ना अट्रैक्शन होगा। इसीलिए कहता है तो एक को हम क्या, प्रोटॉन पर जो चार्ज होता है उसको पॉजिटिव चार्ज बोलते हैं और इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है उसको नेगेटिव चार्ज बोलते हैं। और दोनों, दोनों मान लो ये, ये बॉडी है इसमें प्रोटॉन ज़्यादा है और ये बॉडी है इसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, माने ये पॉजिटिव चार्ज है और ये नेगेटिव चार्ज है, तो दोनों में कैसा फोर्स, अट्रैक्शन फोर्स। तो देखो चार्ज के कारण जो फोर्स हो सकता है वो अट्रैक्शन भी हो सकता है, रिपल्सन भी हो सकता है। समझ रहे हैं मेरी बात? चूँकि यहाँ पोलरिटी आ गया है, यदि दो पॉजिटिव, अ, चार्ज वाला वस्तु रहेगा तो दोनों में रिपल्सिव फोर्स रहेगा, और यदि दोनों नेगेटिव वाला रहेगा तो दोनों में रिपल्सिव फोर्स रहेगा। समझ रहे हैं मेरी बात? हाँ, तो यहाँ अभी सिंपल समझो कि जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो प्रोटॉन पर होता है, नेगेटिव चार्ज जो होता है वो इलेक्ट्रॉन पर होता है। अब देखो चार्ज दो तरह का होता है। चार्ज को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं सर? चार्ज को हम कैपिटल क्यू से और स्मॉल क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये चार्ज को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। इसका एसआई यूनिट जो होता है सर, एसआई यूनिट वो कूलम्ब होता है। क्या होता है? कूलम्ब होता है। हाँ, एसआई यूनिट जो है वो चार्ज का कूलम्ब होता है। तो अभी आप, अभी आपको हमने बताया है कि जो इलेक्ट्रॉन होता है उस पर नेगेटिव चार्ज होता है। कैसा होता है? नेगेटिव चार्ज होता है। लेकिन नेगेटिव चार्ज कितना होता है सर? इसका प्रैक्टिकल वैल्यू है one point six zero two into दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम। कितना चार्ज होता है? दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम। हाँ, एक इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है, एक इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वो होता है one point six zero two into दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम।
तो ये नेगेटिव चार्ज होता है। कितना होता है? नेगेटिव चार्ज होता है। और प्रोटॉन पर जो चार्ज होता है, प्रोटॉन पर वो इसी के बराबर होता है, लेकिन वो पॉजिटिव नेचर का होता है। और कितना होता है? Plus one point six zero two into दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम। दोनों पर चार्ज बराबर होता है, दोनों पर चार्ज का मैग्नीट्यूड बराबर होता है, लेकिन नेचर में अपोजिट होता है। नेचर में क्या होता है सर? अपोजिट होता है। हाँ, नेचर में अपोजिट होता है। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को एंड प्रोटॉन को बोला जाता है पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। क्या बोलते हैं? पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। क्या बोलते हैं? Particles of electricity. Because electron और प्रोटॉन के कारण ही चार्ज डेवलप होता है। माने किसी वस्तु में प्रोटॉन ज़्यादा तो पॉजिटिव चार्ज, किसी वस्तु में इलेक्ट्रॉन ज़्यादा तो नेगेटिव चार्ज। समझ रहे हैं? अब जब चार्ज डेवलप हो गया तो दो बॉडी के बीच इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्रिएट होगा, इलेक्ट्रिक फोर्स क्रिएट होगा। तो ये फोर्स, इलेक्ट्रिक फोर्स किसके कारण क्रिएट हो गया? एक वस्तु में प्रोटॉन बढ़ने के कारण, ये दूसरी वस्तु में इलेक्ट्रॉन बढ़ने के कारण। इसलिए आपका चार्ज डेवलप कैसे हुआ? तो एक बॉडी में प्रोटॉन बढ़ गया तब, या एक बॉडी में इलेक्ट्रॉन बढ़ गया तब चार्ज डेवलप हुआ। इसलिए इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं। इसलिए इसको क्या बोलते हैं? पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं। कोई दिक्कत नहीं, ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इसको क्या बोलते हैं? पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। बिकॉज इसी दोनों के कारण आपका वस्तु में चार्ज उत्पन्न होता है, चार्ज क्रिएट होता है। समझ रहे हो मेरी बात? हाँ। अब देखो मैं बताता हूँ, चार्ज हमेशा जो है, चार्ज जो है, चार्ज वो ऑलवेज क्वांटम नेचर का होता है। किस नेचर का? क्वांटम नेचर का होता है, क्वांटम नेचर का होता है। क्वांटम नेचर कहने का मतलब है सर, चार्ज ऑलवेज 1.6 इंटू दस पर पावर माइनस नाइनटीन का मल्टीपुल होगा। किसका होगा? 19 का मल्टीपुल होगा। किसी बॉडी पर 1.6 इंटू दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम या सोलह दूना बत्तीस, थ्री पॉइंट टू गुने दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम, सोलह तीन अड़तालीस, फोर पॉइंट एट इंटू दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम, सोलह चक्का चौंसठ, सिक्स पॉइंट फोर इंटू दस पर power minus nineteen coulomb. Charge जो है ऑलवेज इसके मल्टीपुल में होता है। जीरो टू भी लिख सकते हो तो जीरो टू वाला आगे आ जाएगा, लेकिन हम ऐसा वन पॉइंट सिक्स इंटू दस पर माइनस दस पर पावर माइनस नाइनटीन जनरली लिखते हैं। कहता है चार्ज ऑलवेज क्वांटम नेचर का होता है। क्वांटम नेचर कहने का मतलब है सर चार्ज ऑलवेज इसके मल्टीपुल का होता है।
वन पॉइंट सिक्स इंटू दस पर पावर माइनस नाइनटीन का। तो किसी बॉडी पर चार्ज क्या-क्या संभव है? ये भी चार्ज संभव है, ये भी संभव है, ये भी संभव है, ये भी संभव है, लेकिन किसी वस्तु पर थ्री पॉइंट एट इंटू दस पर power minus nineteen coulomb charge संभव नहीं है, ये गलत हो जाएगा। बिकॉज थ्री पॉइंट एट जो है वो वन पॉइंट सिक्स का आपका क्या है सर, वन पॉइंट सिक्स का आपका मल्टीपल नहीं है। हाँ, तो देखो, तो किसी वस्तु पर आपका ना ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है, लेकिन किसी वस्तु पर ये चार्ज पॉसिबल नहीं है। किसी वस्तु पर फोर पॉइंट टू इंटू दस पर पावर माइनस उन्नीस ये भी संभव नहीं है। किसी वस्तु पर फोर पॉइंट नाइन इंटू दस पर पावर माइनस उन्नीस ये भी संभव नहीं है, बिकॉज ये सभी जो है वन पॉइंट सिक्स का मल्टीपल नहीं है। समझ गए? तो क्वांटम नेचर का तो समझ गए होंगे। हाँ, तो क्वांटम नेचर कहने का मतलब है किसी वस्तु पर चार्ज जो है, किसी वस्तु पर चार्ज एन इंटू दस पर N into one point six into दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम हो सकता है। माने किसी वस्तु पर इसी, इसी फैशन में आपका चार्ज हो सकता है। वेयर, वेयर एन बराबर one two three four five, माने नेचुरल नंबर कह सकते हो। तो किसी वस्तु पर चार्ज जो है वह इसी फैशन में होगा, जहां एन जो है एक दो तीन चार पाँच छः ये सात आठ नौ ये चल सकता है। कभी भी चार्ज जो है फ्रैक्शन में नहीं हो सकता है, माने हमेशा इसके मल्टीपुल में होगा। इसलिए बोलते हैं चार्ज ऑलवेज क्वांटम नेचर का होता है। किस नेचर का होता है सर? क्वांटम नेचर का। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ। कहता है कि आपका एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज जो है, एक इलेक्ट्रॉन पर, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज जो है वो होता है वन पॉइंट सिक्स इंटू दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम। माने एक इलेक्ट्रॉन पर इतना चार्ज, माने एक, एक माने वन पॉइंट सिक्स इंटू दस पर power minus nineteen coulomb charge जो है वो एक इलेक्ट्रॉन पर होता है। तो भैया एक कूलम चार्ज कितना इलेक्ट्रॉन पर होगा? तो वन बटा वन बटा सिक्स इंटू दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम होगा ना। तो इसको द-, चलिए इसको हटाइएगा तो दस यहाँ हो जाएगा। तो चलो दस गुने दस पर पावर क्या लिख सकते हो, उन्नीस बट्टा सोलह लिख सकते हो। इसको थोड़ा एने ले आओ, इसको ले आओ, कर दो ना भाई, इसको सौ कर दो, सौ कर दो, एक शून्य ले लो तो दस अठारह हो गया, और गुना सौ और कर दो, चलो अठारह रहने दो, दस पर पावर अठारह बट्टा कितना हो गया सोलह, पच्चीस चक्का सोलह, सॉरी पच्चीस चक्का सौ, चार चक सोलह, कितना हो जाएगा पच्चीस बट्टा चार गुने दस पर पावर अठारह, दस सौ गुने दस पर पावर सोलह कर दियो ना, समझ रहे हैं मेरी बात। चलिए तो अब आपका क्या हो जाएगा, देखो पच्चीस चक्का सौ, पच्चीस चक्का सौ, पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, माने छः सौ पच्चीस गुने दस पर पावर सोलह इलेक्ट्रॉन, माने एक कूलम चार्ज बराबर कितना आ गया वो से छः सौ पच्चीस गुने दस पर पावर सोलह इलेक्ट्रॉन। ये याद रखिएगा, माने एक कूलम चार्ज बराबर कितना आ गया छः सौ पच्चीस गुने दस पर पावर सोलह इलेक्ट्रॉन। अब देखिए थोड़ा सा समझिएगा गुरु, कह रहा है एक कूलम चार्ज बराबर, एक कूलम चार्ज बराबर इतना इलेक्ट्रॉन। चूंकि आप जानते हो, चूंकि आप जानते हो कि चार्ज जो है बेसिकली, चार्ज जो है बेसिकली इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफरिंग के कारण डेवलप होता है। किसके कारण? इलेक्ट्रॉन ट्रांसफरिंग के कारण। इलेक्ट्रॉन ट्रांसफरिंग के कारण चार्ज डेवलप होता है सर। कैसे डेवलप होता है? इलेक्ट्रॉन ट्रांसफरिंग के कारण चार्ज डेवलप होता है। अभी थोड़ा सा मैं बताता हूँ। जैसे मान लो कोई वस्तु है और ये वस्तु है, एकरा में तेरह इलेक्ट्रॉन है और एकरा में बारह इलेक्ट्रॉन है, समझ रहे हैं मेरी बात? तो तेरह गो इलेक्ट्रॉन है, तो किसी भी एटम में, किसी भी एटम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन के बराबर होता है, माने ई बराबर पी होता है, माने इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन किसी भी एटम में बराबर होता है, माने इलेक्ट्रॉन यानी कोई भी एटम जो है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, माने उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन बराबर होता है। और चूंकि चार्ज दोनों पर अपोजिट अपोजिट है तो एक दूसरे के कैंसिल आउट कर देगा ना भैया, इसीलिए कोई भी एटम जो है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, माने उस पर कोई चार्ज शो नहीं करता है, because number of electron number of proton बराबर है और दोनों पर चार्ज का नेचर अलग-अलग है, इसलिए दोनों एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देगा, इसलिए प्रत्येक एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। तो मान लो ना कि इसमें तेरह इलेक्ट्रॉन है और इसमें बारह इलेक्ट्रॉन है, तो बारह को प्रोटॉनो होगा, समझ रहे हैं मेरी बात। अब भैया क्या करते ना कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला गया, मांग लिया, उधार मांग लिया कि लाही तो एगो इलेक्ट्रॉन हो, एगो तू लाही तो तनी सना कुछ देर बाद तोरा दे, ऐसी समझा रहे हैं, माने पैसा ले लिया। तो पैसा ले लिया तो भैया एकरा कि यहाँ कई गो बच गए, बारह गो इलेक्ट्रॉन, लेकिन प्रोटॉनवा कई गो रहलै, तेरह गो। चूँकि प्रोटॉन तो न्यूक्लियस में होता है, वो तो आ जा सकता नहीं है, वो नहीं आ जा सकता है, उसके पास कुछ मजबूरी होगा, नहीं जाता होगा। इलेक्ट्रॉन तो आवारा है, लफुआ है, कहीं भी घूर सकता है, समझ रहे हैं, लफुआ है, आवारा है, कोई कहीं कोई के यहाँ चल जाता है बिना पूछ ले। तो मांग लिया, ही चल गया एकरा के यहाँ, घूम टहल के देख लिया जा करके। तो एकरा के यहाँ जो ही गया तो एगो बढ़ ना गया इलेक्ट्रॉन रे भैया, एगो बढ़ गया तो एकरा पास तेरह गो इलेक्ट्रॉन हो गया और प्रोटॉन कई गो, बारह गो। अब देखो एकरा, अब एकरा में क्या है सर, बारह गो इलेक्ट्रॉन है तो बारह गुने दस पर बारह गुने वन पॉइंट सिक्स इंटू दस पर power minus nineteen coulomb negative charge, negative होगा, नेगेटिव चार्ज, चूंकि इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज तो नेगेटिव, और तेरह गो प्रोटॉन है तो तेरह गुने वन पॉइंट सिक्स इंटू दस power nineteen coulomb positive charge, positive लिख दिए। चूंकि चार्ज जो है ना, आवेश जो है वो अदिश राशि है, सदिश अदिश तो जानबे न करा खो, अदिश राशि है जेकरा में कोई दिशा उषा नहीं है, तो ऐसे ही जोड़ दिए, जोड़ घटाव दिए, समझ रहा हो, ऐसे ही जोड़ घटाव दिए और हम डायरेक्शन लेवे के कोनो जरूरत नहीं है। तो देखो न, जोड़ दिलिए, एकरा पर पॉजिटिव चार्ज तो पॉजिटिव ले लेलियो, एकरा पर नेगेटिव चार्ज तो नेगेटिव। अब देखो दोनों जोड़ हो तो ये तो दोनों में कॉमन नहीं है रे भैया, तो देखो तो वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम, तो तेरह माइनस बारह, तो तेरह माइनस बारह माने पॉजिटिव हो जाएगा ना, क्योंकि तेरह में से बारह घट ले तो पॉजिटिव है ना, तो वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम, तो ये प्लस आया, प्लस शो कर रहा है कि इस पर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया। क्या क्रिएट हो गया, पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया, समझ रहे हैं, हाँ, इस पर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया। अब ओकरा पर देखो तो एकरा पर कोची हो जीते माइनस, चूंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ तेरह गो हो गए तो तेरह गुने दस पर माइनस लेबै, माइनस नेगेटिव चार्ज होता है ना, तो हाँ, तो एगो इलेक्ट्रॉन बढ़ गया है तो माइनस, चूंकि इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज तो माइनस लिए, तेरह गुने वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस नाइनटीन। अब बारह गो ही प्रोटॉन है तो प्लस लेबै, प्लस बारह गुने one point six, one point six गुने दस पर पावर माइनस नाइनटीन। तो अब देखो तो ये कॉमन ले लेलिए, कॉमन माने दोनों में जे उभयनिष्ठ रहे, एकरा चलते जानो हम बड़ी मार पीट बहलियो। मास्टरवा कहतो देखो three x plus six x, Six three x square plus six x. देखो ये दोनों में तीन कॉमन है, तो हम कहती है आए सर कॉमन कहाँ है सर, तो कान पकड़ता था मास्टर, मारता था दो झापर। अरे बेहुदा, एकरा में तीन है, एकरा में तीन, हमके तीन कहाँ है जो आपको दिख रहा है तीन का? अरे भाई तीन छुपल है, हमके कहाँ छुपल है बताइए ना, ये छः है, कह रहे हैं तीन छुपल, बोला छुपल नहीं है तीन गुने दो, तो वह ऐसे न बोलिए भाई कि तीन गुने दो, तो कह रहे हैं छुपल है। बहुत पीटा हलियो एकरा में। तो एकरो में देख लो हो, एकरा में ये उभयनिष्ठ है तो उभयनिष्ठ ले लियो, वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम ले ले लियो, और माइनस तेरह प्लस बारह, अब देखो तो माइनस बारह माइनस तेरह है प्लस बारह, तो देखो ई वाला के वैल्यू ज़्यादा ना है जी, तो माइनस हो जीते ना, वन पॉइंट सिक्स गुना दस पर पावर माइनस, देखो तो नेगेटिव आ गए, माने इस बॉडी पर कौन चार्ज चढ़ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। माने जकरा में इलेक्ट्रॉन ज़्यादा नेगेटिव, जकरा में प्रोटॉन ज़्यादा वो पॉजिटिव। तो चार्ज एकरा में प्रोटॉन के कारण पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया और एकरा में इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होवे के कारण आपका क्या डेवलप हो गया, नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। समझ में आया? इसीलिए इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को क्या बोलते हैं, पार्टिकल्स ऑफ इलेक्ट्रिक। इसी के कारण आपका क्या है, चार्ज क्रिएट होता है। लेकिन हाँ ये जान लीजिएगा, हमेशा चार्ज जो है इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफरिंग के कारण ही बॉडी में डेवलप होता है। और इंडक्शन वाला हम आगे बताएंगे, कैपेसिटर जब पढ़ाएंगे तब। तो यहाँ देखिए इलेक्ट्रॉन के प्रोटॉन ट्रांसफरिंग नहीं हो सकता है क्योंकि प्रोटॉन न्यूक्लियस में होता है। तो ये तो समझ में आ गया होगा कि किस पर नेगेटिव होगा और किस पर पॉजिटिव होगा, और कैसे नेगेटिव होगा कैसे पॉजिटिव होगा वो तो समझ ही गए होंगे। तो अब देखिए आपको हम बताते हैं, देखो थोड़ा सा एकदम मज़ा आए तो और एकदम बहुत मज़ा आए तो एकदम पढ़े में। आहा देखिए, अब मान लो कोई बॉडी है, ये कोई बॉडी है, एकरा में मान लो हो, मान लीजिए हम ऐसे ही कि एकरा में मान लो हो तेरह गो इलेक्ट्रॉन है तो तेरह गो प्रोटॉन भी होते, कोई एटम है तो एकरा मान लियो को, मान लो हो एकरा में बारह गो है, एकरा मान लो ऐसे मान लिया, हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, ऐसे कुछ नहीं कर रहे हैं। मान लेते हैं इसमें बारह इलेक्ट्रॉन है और इसमें बारह प्रोटॉन हो जाएगा, तो सब तो बराबर बराबर होते। तो मान लो अभी की कोची कहलके ने कि दू गो इलेक्ट्रॉन एकरा ही चल गए, चल जा दू गो इलेक्ट्रॉन, तो एकरा में दू गो माइनस ना हो गलो, तो एकरा में कितना बचलो ग्यारह गो इलेक्ट्रॉन। अब प्रोटॉनवा तो तेरह गो ना रहते जी, एकरा में कितना हो गए, दू गो बढ़ गए, तो दू गो बढ़ गए तो चौदह गो इलेक्ट्रॉन होते और बारह गो यहाँ प्रोटॉन। अब देखो तो वही बात यह, एकरा नेगेटिव चार्ज होवा है और एकरा पर पॉजिटिव चार्ज होवा है। तो देखो तो माइनस ग्यारह कर देबै गुने दस वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस उन्नीस प्लस तेरह गुने वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस उन्नीस, तो कितना हो जतो वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस उन्नीस इंटू माइनस ग्यारह प्लस तेरह माने टू इंटू दस पर power two into one point six गुने दस पर पावर माइनस उन्नीस। कौन चार्ज? पॉजिटिव चार्ज। समझ में आया? उसी तरह इस पर क्या हो जाएगा, minus two into one point six into दस पर पावर माइनस उन्नीस नेगेटिव चार्ज। इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा? नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो कभी-कभी किताब में रहेगा ना कि किसी वस्तु पर, किसी वस्तु पर दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, दो unit positive charge, two unit positive charge. Two unit positive charge कहने का मतलब है सर, कहेगा किसी बॉडी पर दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज का unit two unit positive charge है, टू यूनिट। इसका मतलब है कि इस बॉडी में नंबर ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन की जो संख्या होगा वो इलेक्ट्रॉन से दो गो ज़्यादा होगा। कै गो ज़्यादा होगा? दो गो ज़्यादा होगा। कहेगा किसी वस्तु में कह रहा है कि दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब हो जाएगा कि इस वस्तु में नंबर ऑफ प्रोटॉन की जो संख्या होगा वो इलेक्ट्रॉन से दो ज़्यादा होगा। कितना ज़्यादा होगा? दो ज़्यादा होगा। अब उसी तरह कह दे किसी वस्तु में दो यूनिट नेगेटिव चार्ज है, कितना यूनिट? दो यूनिट नेगेटिव चार्ज है को, एकर मतलब है इस वस्तु में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होगा वो नंबर ऑफ प्रोटॉन से दो ज़्यादा होगा। कितना ज़्यादा होगा? दो ज़्यादा। इसका मतलब है one unit, one unit charge का मतलब है charge on, charge on one electron, one electron और प्रोटॉन। माने one unit positive, one unit charge का मतलब है चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन, माने एक इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज है उसको वन यूनिट चार्ज कह सकते हैं। और वन यूनिट चार्ज माने वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर power minus nineteen coulomb charge. One unit का मतलब समझ रहे हैं, माने कह रहा है कि इस वस्तु पर दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज है। दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज कहने का मतलब इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन की संख्या इसमें दो ज़्यादा होगा इलेक्ट्रॉन से, और इस पर दो यूनिट नेगेटिव चार्ज कहने का मतलब इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की संख्या जो है वो दो ज़्यादा होगा प्रोटॉन से। समझ में आ रहा है? हाँ, तो वन यूनिट चार्ज माने कितना कह सकते हैं? वन यूनिट चार्ज मतलब वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम। वन किसी बॉडी पर वन यूनिट पॉजिटिव चार्ज चढ़ गया है, माने डेवलप हो गया है, इसका मतलब है कि उस बॉडी से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया होगा। निकल गए तबे ना ओकरा पर पॉजिटिव चार्ज चढ़ गए भैया, हम तो अभी बता दिलिए सब। अब उसी तरह कह दे किसी वस्तु में एक यूनिट नेगेटिव चार्ज चढ़ गया है, इसका मतलब एगो इलेक्ट्रॉन कहीं से आ गया होगा उसमें, कोई दिक्कत नहीं। तो आप लोग सब अच्छा से समझ गए। हाँ चलो आप लोग बढ़िया से पढ़िए और खूब मेहनत करो, नौकरी लेने के लिए पढ़ो, समझे? कभी भी रट के मत पढ़ना, कॉन्सेप्ट जनरेट करो, किताब पढ़ो। किताब पढ़ने से इंजीनियर पढ़ो बनोगे गुरु, मास्टर के नोट्स पढ़ने से इंजीनियर नहीं बनोगे। हाँ अब ये मैं बता देता हूँ, मास्टर के नोट्स पढ़ने से आप इंजीनियर नहीं बनोगे। हाँ मास्टर के नोट्स पढ़े से आप इंजीनियर नहीं बनोगे। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, अभी हमने देखा कि वन यूनिट, वन यूनिट चार्ज का मतलब क्या, वन यूनिट चार्ज का मतलब हमने बतलाया था अभी वन पॉइंट सिक्स इंटू दस पर पावर माइनस नाइनटीन कूलम, माने चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन। उसी तरह अभी हमने बतलाया था एक कूलम चार्ज बराबर 625 गुना दस पर पावर सोलह इलेक्ट्रॉन। अरे भैया ये तो बहुत खतरनाक है रे भैया, एक कूलम चार्ज मने 625 गुने दस पर पावर सोलह इलेक्ट्रॉन। तो कह दे कोई बॉडी पर एक कूलम, एक कूलम जो है, एक कूलम पॉजिटिव चार्ज है। ओहो, एक कूलम पॉजिटिव चार्ज।